नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। नई नियामावाली कैबिनेट को भेजी गई 6 क्षमता परीक्षा लेगा बिहार बोर्ड। जी हाँ, आपका जो परीक्षा होगा वो बिहार बोर्ड ही लेगा, BPSC की तरफ से कोई परीक्षा नहीं ली जाएगी। ये एक राहत बड़ी खबर है क्योंकि BPSC के नाम से ही लोग डर जाते हैं। परीक्षा देकर नियोजित शिक्षक बनेंगे राज्यकर्मी। स्कूल आवंटन में 3 आप्शन आपको दिया जाएगा, उसी 3 आप्शन के जरिए आप वहां पे ज्वाइन कर सकते हैं। क्योंकि जिला नहीं पूछ रहा है, आपका 3 स्कूल पूछ रहा है। यहाँ देख सकते हैं स्कूल आवंटन में 3 आप्शन। जानिए वो सब कुछ विशेष शिक्षकों की नियुक्ति के बारे में, तो पूरा डिटेल इस वीडियो में आपको देंगे कैसे क्या होगा। जिला स्तर पर शिक्षकों की एक वरीयता सूची होगी। शिक्षकों की प्रत्येक श्रेणी प्राथमिक, मध्य, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के लिए विषयवार एक अलग वरीयता सूची तैयार होगी। स्थानांतरण की प्रक्रिया होगी। वरीयता के ये मापदंड होंगे। मूल वेतन प्रति माह ये रहेगा। उसका सारा डिटेल इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं और अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन कर लीजिए प्रेस, ताकि पल पल का अपडेट आपको मिलता रहे। और जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और जो लोग ग्रुप ज्वाइन नहीं किए हैं, नीचे ग्रुप लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको और भी बहुत सारे अपडेट मिलता रहे। ये खबर पटना छप के आ रही है और दैनिक भास्कर में इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया है। मेन पृष्ठ पे जाकर देख सकते हैं तो छापा गया है। राज्य के लगभग 3.75 लाख नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा जल्द मिलेगा। जी हाँ, ये राज्यकर्मी का दर्जा जल्द मिलने वाला है। इसके लिए शिक्षा विभाग ने नियामावाली तैयार कर लिया है। जी हाँ, जितना भी नियामावाली है वो बन के तैयार हो गया है और जल्द ही 4 लाख नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा मिल जाएगा। माना जा रहा है कि कैबिनेट की अगली बैठक में नियामावाली को मंजूरी मिल सकती है। यानी कि माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा जब भी आगे कभी कैबिनेट की मीटिंग होगी तो उस मीटिंग में ये नियामावाली पास हो जाएगा। राज्यकर्मी बनने के लिए नियोजित शिक्षकों को 6 क्षमता परीक्षा देनी होगी। जी हाँ, एक मामूली सा परीक्षा होगा। मामूली बोलिए, माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा ही बोला गया है कि मामूली, तो वो मामूली सी परीक्षा होगी। वो परीक्षा जैसे ही आप पास करते हैं आप राज्यकर्मी का दर्जा कहलाएंगे।
परीक्षा पास करने वालों को एक स्कूल आवंटित होंगे। देखिए यहाँ परीक्षा पास करना है और वहाँ मेरिट में आना था। BPSC का जो एग्जाम हुआ था वहाँ मेरिट में आना था, लेकिन यहाँ से परीक्षा आपको पास करना है। <clears throat> स्कूल आवंटन के लिए 3 जिलों का ऑप्शन मिलेगा। साथ ही परीक्षा पास करने के लिए 3 मौके दिए जाएंगे, यानी कि 3 बार आपको बैठना होगा, 3 बार मौका आपको दिया जाएगा। उस 3 बार में अगर आप एग्जाम क्वालिफाई नहीं करते हैं तो आपका नौकरी चला जाएगा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ही सक्षमता परीक्षा लेगी। <clears throat> सक्षमता परीक्षा पास करने वाले शिक्षकों का स्वर्ण जिला स्तरीय होगा। यह भी प्रावधान किया गया है कि BPSC से सफल हुए वैसे नियोजित शिक्षक जो अपने पुराने स्कूल में ही रहना चाहते हैं उन्हें सक्षमता परीक्षा देने की जरूरत नहीं होगी। यानी कि जो अपने पुराने स्कूल में रहना चाहते हैं तो उन्हें सक्षमता परीक्षा देने की जरूरत नहीं होगी। एक पॉइंट यहाँ पे कहा गया है। परीक्षा पास करने वाले नियोजित शिक्षकों को विशेष शिक्षक कहे जाने की बात नियमावली में है, यानी कि जो शिक्षक होंगे वो विशेष शिक्षक कहलाएंगे। हालांकि नियोजित शिक्षकों और संघों ने शिक्षा विभाग को विशेष शिक्षक शब्द हटाने का सुझाव दिया था, लेकिन इसे हटाने पर अभी तक सहमति नहीं बन सकी है। यानी कि जो पहले नियोजित कहलाते थे अब विशेष कहलाएंगे, लेकिन विशेष शब्द हटाने के लिए मांग किया गया था। देखिए अब नियमावली में क्या आता है, जानिए वो सब कुछ जो विशेष शिक्षकों को नियुक्ति के बारे में जानना चाहते हैं। सबसे पहले 2 नवंबर को गांधी मैदान में BPSC से चयनित शिक्षकों को नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने घोषणा की थी कि एक मामूली परीक्षा लेकर 3,68,000 नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी बनाएंगे। परीक्षा उत्तीर्ण होने के लिए एक शिक्षक को 3 मौके मिलेंगे। 3 परीक्षा के बाद भी जो शिक्षक सफल नहीं होंगे नियमानुसार उन्हें हटा दिया जाएगा। जी हाँ, अगर आपको 3 परीक्षा दिया जाता है, 3 परीक्षा में अगर आप पास नहीं करते हैं तो आपको नौकरी से हटा दिया जाएगा। इसलिए तैयारी करने में लग जाइए, क्योंकि सिलेबस आपके पास नहीं है। सबसे बड़ा प्रश्न यही होगा। कैसे क्या होगा? जिला स्तरीय पर शिक्षकों की एक वरीयता सूची होगी। शिक्षकों की प्रत्येक श्रेणी प्राथमिक, मध्य, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के लिए विषयवार एक अलग वरीयता सूची तैयार होगी। स्थानांतरण की प्रक्रिया क्या है, वरीयता के मापदंड क्या होंगे, वो आपको हम बताने वाले हैं। डीओ द्वारा शिक्षा का अधिकार कानून के तहत छात्र शिक्षक अनुपात को ध्यान में रखकर जिला में स्थानांतरण किया जाएगा, यानी कि जिले में ही आपको ट्रांसफ़र किया जाएगा। डीओ द्वारा तय की गई अवधि पूरा होने पर जिला के तहत स्थानांतरित किया जाएगा। प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा निदेशक जिला के बाहर ट्रांसफ़र करेंगे। एक विशेष शिक्षक 2 बार ही इस विकल्प का प्रयोग कर सकेगा।
वरीयता के मापदंड ये होंगे कि स्थानीय निकायों के शिक्षक के रूप में प्रशिक्षित वेतनमान पाने की तिथि ये होगा। 2 शिक्षकों के प्रशिक्षण की तिथि एक होगी तो जन्म तिथि आधार बनेगा, यानी कि आपका प्रशिक्षण एक है तो जो डेट ऑफ बर्थ से आगे होंगे उनको सबसे पहले रखा जाएगा। जो शिक्षक इस मापदंड पर भी एक हुए तो अंग्रेजी वर्णमाला के आधार पर बनाया जाएगा, यानी कि आप प्रशिक्षण से भी एक हैं, डेट ऑफ बर्थ से भी एक हैं, तो आपका लेटर जो अंग्रेजी से आता है ABC, मान लीजिए किसी का अरविंद नाम है, किसी का बंटी नाम है, तो ए को पहला आधार माना जाएगा। मानदंडों में जो फिट नहीं उन पर जिला शिक्षा पदाधिकारी निर्णय लेंगे। अब जो फिट नहीं होंगे उन पर लास्ट DO का ही बोलबाला रहेगा, वो जो कहेंगे उनका मानना पड़ेगा। मूल वेतन प्रतिमाह क्या रहेगा वो देख सकते हैं। कक्षा 1 से 5 के लिए जो मूल वेतन है वो 25,000 है। अन्य भत्तों में राज्य सरकार के अनुसार महंगाई भत्ता भी देखिए, महंगाई भत्ता, मकान किराया भत्ता, चिकित्सा भत्ता और शहरी परिवहन भत्ता शामिल है। समय समय पर वेतन और भत्तों में संशोधन किया जा सकता है। तो कक्षा 1 to 5 की बात करें तो 25,000 है, जो कि आपको जाके 42,000 के आसपास ये वेतन हो जाता है। कक्षा 6 to 8 है तो ये 46,000 के <coughs> आसपास आपको <coughs> हो जाएगा। 9-10 के लिए बात करें 31,000 है तो ये आपको 51-52 हज़ार के आसपास हो जाएगा। कक्षा 11-12 के लिए है तो 32,000 के आस जगह आपको 60,000 के आसपास ये मूल वेतन, आपका मूल वेतन से अधिक जो मेन पेमेंट होगा वो आपको जाके वहाँ पे मिलेगा। तो एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों न्यू टीचर के लिए। और भी कुछ अपडेट आएगा तो उस अपडेट से भी हम आपको रूबरू कराएंगे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, और ऐसे ही वीडियो न्यूज पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।